Hello student, welcome again UPSC NCERT। पिछली बार हमने जो हीट का चैप्टर अपलोड किया था उसके अंदर वॉइस क्लियरिटी नहीं होने के कारण स्टूडेंट को काफ़ी दिक्कत फेस करनी पड़ी। अब क्या है कि वापस हम अपलोड करने जा रहे हैं हीट वाला chapter, so please be with us and काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। एज अगर आप फिजिकल, फिजिकल साइंस के ओर जाएंगे तो भी और केमिकल साइंस के लिए भी जाएंगे तो भी हीट का चैप्टर है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला। और भी अदर्स जैसे कि यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके अंदर ऐसे कुछ टर्म्स हैं जिसके थ्रू आपको, अ, ज्योग्राफी के अंदर भी है, जो कुछ ऐसे एक्सप्लेन करने में या फिर, अ, समझने में हेल्प मिलेगी। ओके, जो हीट वाला चैप्टर हमने ऑलरेडी एक बार कवर कर रखा है, लेकिन वॉइस प्रॉब्लम है। ओके, देखिए जो हीट होती क्या है, इस चैप्टर के अंदर हम पढ़ने वाले हीट होती क्या है एक्चुअल में, हीट कैसे ट्रांसफ़र होती है एक स्थान से दूसरे स्थान से, और हीट क्या क्या प्रभाव अपने, ए, जो डेली लाइफ है उसके अंदर दे सकती है। ओके, और इसके साथ साथ हमें हीट का मेजरमेंट कैसे करना है, मेजरमेंट किसके थ्रू करना है, क्या हम सिर्फ स्किन से ही मेजर कर सकते हैं उसको कि yes this is object is hot and this is the cool, क्या ऐसा हो सकता है, पॉसिबल है हर कोई ऑब्जेक्ट को स्किन से टेस्ट कर सकते हैं? नो। या फिर thermometer क्या होता है, कैसे temperature को मेजर करते हैं thermometer की सहायता से, thermometer के कितने प्रकार के होते हैं, ये सब इस चैप्टर के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। So let's start today's chapter. First of all, जो हीट होती है, आपने कभी महसूस किया होगा कि कोई भी ऑब्जेक्ट है वो हॉट कब होता है और कोल्ड कब होता है। ये एक्चुअल में आप लोग, सब लोगों को पता है कि कोई ऑब्जेक्ट हॉट है या फिर जैसे कि आइसक्रीम है तो वो क्या है, कोल्ड है। Spoon in the tea, spoon in a tea cup, ठीक है, जो, अ, टी कप के अंदर अगर कोई स्पून रखा हुआ है तो एक ऑब्वियस बात है कि वो क्या होगा, हॉट होगा, गर्म होगा। फ्रूट जूस, फ्रूट जूस इसके अंदर अगर आइस डाला हुआ है तो वो ऑब्वियस बात है कि क्या है, कोल्ड होने वाला है। Hand, handle of a frying pan, अब कोई फ्राइंग पैन है उसका हैंडल है तो एक्चुअल में जो फ्राइंग पैन तो फ्राई कर रहा है वो गर्म होगा, लेकिन हैंडल एक अलग प्लास्टिक, थर्मोप्लास्टिक से बना होता है जिसके कारण क्या है वो गर्म नहीं हो पाता है। ओके, लेट्स एक और एक्टिविटी इसके अंदर दी हुई है। अ, देखिए यहाँ पे ऑलरेडी वार्निंग दे रखी कि do not touch object which are too hot, be careful by handling candle, flame और स्टोव। आपको एक एक्टिविटी के अंदर क्या करना है कि कोई गर्म पानी लेना, ये फिलिंग वाटर थ्री कंटेनर लेना, उसके अंदर ए के अंदर गर्म पानी, बी के अंदर ठंडा पानी और सी के अंदर एकदम नॉर्मल पानी लेना, ना ठंडा ना गर्म। ओके, फिर क्या है कि जो पहले वाले फर्स्ट ए के अंदर पहला हाथ रखना है, जो सेकंड बी के अंदर क्या है सेकंड वाला हाथ रखना है। थोड़ी देर रखने के बाद उस दोनों हाथों को क्या है कंटेनर सी के अंदर डालना है। उसके बाद आपको पता चलेगा कि जो कंटेनर सी है उसके अंदर वैसे पानी तो एक जैसा है, लेकिन जो अपने हाथ है वो अलग-अलग प्रकार के महसूस करते हैं। जैसे कि अगर ये हॉट वाटर है हॉट वाटर है, ये कोल्ड वाटर है, तो जो ये वाला हैंड है यहाँ पे ये हॉटनेस महसूस करेगा। भले ये क्या है ठंडा नॉर्मल पानी है, लेकिन क्या है हॉटनेस महसूस करेगा। ये जो कोल्ड वाला हाथ है या फिर हैंड है ये क्या है कोल्डनेस महसूस कर रहा है नॉर्मल पानी के अंदर। तो इस प्रकार से हम ये डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि एक्चुअल में पानी ठंडा है या फिर गर्म है या फिर नॉर्मल है, ठीक है, क्योंकि हम अलग अलग कंडीशन से आते हुए हम क्या है उसको एकदम टेस्ट नहीं कर सकते। तो ये एक एक्टिविटी हमें दर्शाती है कि कहीं ना कहीं अपनी जो स्किन है जो अनअवेलेबल है या फिर अनेबल है क्या जो टेस्ट करने के लिए हॉट और कूलनेस का। कभी कभार आपको बुखार आया हुआ हो या फिर नॉर्मल, ठीक है, तो नॉर्मल लोगों को क्या है कि इन्वायरमेंट अच्छा लग रहा हो, लेकिन आपको क्या है एक इन्वायरमेंट ठंडा लग रहा हो, तो इस प्रकार से ये स्किन क्या है टेस्ट करने में अनेबल है। अब स्किन टेस्ट करने में अनेबल है तो हम कैसे ऑब्जेक्ट को पता करेंगे sir this is the hot and that is the cold. Okay, तो इसके लिए हमें यूज़ करना पड़ेगा thermometer. देखिए how do we find out a reliable measurement of the hotness of an object is temperature. आपको अगर ऑब्जेक्ट की हॉटनेस आपको मेजर करनी है, ठीक है, तो वो temperature आपको मेजर करना पड़ेगा। एक्चुअल में इसका temperature क्या है, इसका अगर temperature लो है तो it is obvious बात है कि वो कोल्ड है। अगर इसका temperature ज़्यादा है तो ऑब्वियस बात है कि वो क्या है, ठंडा है। अब temperature किसके द्वारा मेजर करते हैं? Temperature is measured by a device called thermometer. जो thermometer होता है उसके द्वारा क्या है temperature मेजर किया जाता है, चाहे वो किसी भी ऑब्जेक्ट का हो और किसी भी मटेरियल का हो या फिर ह्यूमन बॉडी का हो। लेकिन इसके अंदर भी एक पॉइंट आता है कि जो thermometer है वो अलग-अलग पर्पज़ के लिए अलग-अलग प्रकार के thermometer यूज़ किए जाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो क्लिनिकल thermometer होता है, measuring temperature, first of all आपको क्या है temperature को मेजर करना सीखना है। अब मेजर करते हुए temperature क्या है अलग-अलग, जैसे कि जो बॉडी temperature है, अगर आप बॉडी temperature को मेजर करना चाहते हो तो आपको क्लिनिकल thermometer की ज़रूरत लेनी पड़ेगी। thermometer दो प्रकार के होते हैं, यहाँ पे मैं ऑलरेडी आप यहाँ पे बता दूं कि जो, सॉरी temperature क्यों लिख रहा हूँ मैं, ओके, जो thermometer होता है, just a second, thermometer, thermometer दो प्रकार के हैं, यहाँ पे यहीं पे लिख सकते। thermometer फर्स्ट वाला है क्लिनिकल वाला, जो कि क्या है ह्यूमन बॉडी का temperature मेजर करने के लिए यूज होता है। सेकंड वाला होता है लेबोरेटरी। लेबोरेटरी के अंदर किसी भी ऑब्जेक्ट का जो temperature है, किसी सॉल्यूशन का है या फिर किसी मटेरियल का temperature है, उसको मेजर करने के लिए क्या है लेबोरेटरी thermometer की यूज़ किया जाता है, उसका यूज़ किया जाता है। ओके, अब नेक्स्ट चलते हैं कि जो क्लिनिकल thermometer एक्चुअल में होता क्या है और किस प्रकार का दिखता है। ये दिखने में कुछ इस प्रकार का होता है। यहाँ आप देख सकते हैं कि जो क्लिनिकल thermometer है कुछ इस प्रकार से, उसके अंदर 35 से रीडिंग स्टार्ट होती है और 42 तक जाती है। ये रीडिंग 35 से 42 डिग्री Celsius रहने का क्या रीजन है ये बताइए पहले। ये 35 से 42 डिग्री Celsius रहने का रीज़न एक ही है कि इसके अंदर क्या होता है कि जो बॉडी का temperature है 35 से नीचे कभी भी नहीं हो सकता, नेवर कैन बी पॉसिबल। 35 से नीचे कभी भी बॉडी का temperature नहीं हो सकता। जो 42 डिग्री है उससे क्या है, एक्चुअल में बॉडी का temperature यहाँ मिड पॉइंट पे होता है 37 डिग्री पे, 37 डिग्री पे होता है temperature. अब जो 42 डिग्री Celsius है इससे हाईएस्ट कभी भी नहीं हो सकता, इसलिए क्या है thermometer को 35 डिग्री रेंज से 42 डिग्री रेंज के बीच में बनाया गया है। तो ये हो गया अपना क्लिनिकल thermometer, जो कि क्या है only for body temperature measure करने के लिए बनाया जाता है। देखिए जो clinical thermometer reads temperature from 35 degree Celsius to 42 degree Celsius. अब रीडिंग या thermometer, thermometer को कैसे रीड करें सर, कैसे यूज होता है इसका, देखिए यहाँ पे कुछ प्रिकॉशन लिखी हुई है। प्रिकॉशन के अंदर आपको ध्यान में रखना है कि thermometer यूज करते समय क्या-क्या प्रिकॉशन रखनी है, क्या-क्या सावधानी रखनी है। Thermometer should be washed before you, uh, before and after use. आप अगर, अ, thermometer का यूज कर रहे हैं, कहीं ना कहीं आप बॉडी को टच करेंगे उस thermometer से, तब जाके वो मरकरी पॉइंट, अ, मूव होगा। तो एक्चुअल में क्या है, आपको thermometer यूज़ करने से पहले भी उसको धोना है, बाद में भी उसको वॉश करके रखना है। किससे, एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन से वॉश करना है। Ensure that, uh, before use the mercury level is below 35 degree. जब आप यूज़ करते हैं तो मरकरी लेवल क्या है, नीचे ही होना चाहिए। ऐसे नहीं कि मरकरी लेवल ऑलरेडी 38 डिग्री पर पड़ा है और आप यूज़ कर रहे हो, ठीक है, तो उससे क्या होने वाला है कि जो temperature है वो एक्यूरेट नहीं आने वाला है, ठीक है। Read the thermometer keeping the level of mercury along the light of the, uh, line of, uh, sight, ठीक है। जो, uh, लाइन के ऊपर जो एक्चुअल में लिखे हुए हैं, जो मार्क लिखे हुए उसके अकॉर्डिंग क्या है आपको thermometer को रीड करना है। Handle the thermometer with care, if it's, uh, if it hits against some hard object it can be break. अगर आप thermometer जो क्लिनिकल thermometer है उसको ज़्यादा अगर आप कहीं गर्म कर रहे हो, ठीक है, तो वो टूटने की संभावना रह सकती है। और क्या है, बल्ब को भी क्या है सावधानीपूर्वक रखना चाहिए। अब जो thermometer की रीडिंग होती है कुछ इस प्रकार की होती है। एक बार आप देखिए thermometer की रीडिंग, इसके अंदर आप देख सकते हैं कि जो कुछ पॉइंटेड डॉट है, ये जैसे कि 36 है, ये 37 है, जो कि ह्यूमन temperature नॉर्मली होता है, ठीक है। तो इसके अंदर ये कुछ डॉटेड लाइन है, लाइन है, इसके अंदर क्या है, 5 डॉटेड लाइन है। तो 5 डॉटेड लाइन मतलब 1 डिग्री जो Celsius बढ़ता है और 5 डॉटेड लाइन के अंदर डिवाइड है, तो 0.2 डिग्री Celsius, एक डॉ-, एक डैश लाइन का क्या मीनिंग हुआ कि 0.2 डिग्री Celsius बढ़ा। ओके, I think आपको जो पढ़ाया है वो समझ में आ गया होगा। जो देखिए, the normal temperature of the human body is 37 degree, not the temperature is stated with unit. Okay, degree Celsius, degree जो Celsius है, जो temperature मेजर करने की क्या है यूनिट है Celsius, Celsius.
ओके, अब आते हैं लेबोरेटरी thermometer पे। लेबोरेटरी thermometer क्या होता है? लेबोरेटरी thermometer के अंदर आप देखेंगे कि जो भी अगर ह्यूमन बॉडी के, अ, या फिर जो एनिमल बॉडी होती है उसके अलावा कहीं ना कहीं आप वो मटेरियल, जैसे कि आप कोई सॉल्यूशन लैब के अंदर गर्म कर रहे हैं या फिर आप, अ, हो सकता है कि कहीं न, अ, अलग कोई मटेरियल का temperature मेजर करना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या है लेबोरेटरी thermometer का मेजर किया जाता है। देखिए ये जो लंबा वाला आपको डंडा दिख रहा है, इस this is the laboratory thermometer. ये है मरकरी, यहाँ पे क्या है मरकरी, यहाँ पे ऑलरेडी लिख रखा है। ओके, लेबोरेटरी thermometer की जो स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं, ये लेबोरेटरी thermometer 1 डिग्री Celsius से शुरू होके कितना वन वन टेन डिग्री Celsius तक जाता है। वन वन टेन डिग्री Celsius तक इसकी क्या है, क्या होती है इसकी लिमिट होती है। लेकिन इससे क्या है माइनस में भी आप मेजर कर सकते हैं। देखिए ये जीरो है और जीरो से ये नीचे ये क्या है माइनस टेन डिग्री Celsius से स्टार्ट होता है, माइनस टेन डिग्री Celsius. इससे क्या है कि ह्यूमन temperature को मेजर नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसके अंदर क्या है एक्चुअल में जो ये, अम, जो मरकरी बल्ब है वो ह्यूमन बॉडी के अकॉर्डिंग नहीं बनाया गया, ताकि क्या है कि वो ह्यूमन बॉडी को सेंस कर सके। ओके, ये क्या है जो अलग जो अदर्स बॉडी है या फिर मटेरियल है, सॉल्यूशन है, उनका temperature मेजर करने में ये हेल्पफुल है। लेबोरेटरी thermometer देखिए, one such thermometer known as the laboratory thermometer. आपको अलग-अलग पर्पज़ के लिए अलग-अलग प्रकार के thermometer यूज किए जाते हैं। इसके लिए एक प्रकार का देखिए जो different types of thermometer are used for different purpose, अलग-अलग पर्पज़ के लिए अलग-अलग thermometer. Maximum minimum temperature of the previous day, अगर आपके पिछले दिन क्या है, पिछले वाला दिन जस्ट कल वाला दिन क्या है बहुत ज़्यादा ठंडा था, तो उसको बोलते हैं मिनिमम temperature. और अगला वाला दिन या फिर आज का दिन क्या है बहुत ज़्यादा हॉट है, गर्म है, तो ये क्या है मैक्सिमम temperature. किसके द्वारा कहते हैं वेदर रिपोर्ट, ये किसके द्वारा मेजर की जाती है, ये मैक्सिमम मिनिमम thermometer के द्वारा मेजर किया जाता है। ये कोई लेबोरेटरी या फिर क्लिनिकल thermometer के द्वारा नहीं किया जाता, ये मैक्सिमम मिनिमम thermometer के द्वारा इसको रिकॉर्ड किया जाता है। जो thermometer की रीडिंग आप देख सकते हैं ऑलरेडी यहाँ लिखी हुई है, minus ten degree Celsius to one hundred and ten degree Celsius तक रहती है। नेक्स्ट मूव ऑन, इस thermometer को इस प्रकार से ऊपर की ओर एकदम स्ट्रेट लाइन में रखना है। देखिए जो, अ, thermometer यूज करते हैं should be kept upright not tilted. इसको क्या है ऐसे, अ, टेढ़ा मेढ़ा नहीं रखना है, टिल्टेड नहीं रखना है, इसको एकदम सीधा रखना है। Bulb should, uh, be surrounded from the sides by substances of which temperature is, uh, to be broken, uh, measure. ठीक है, तो सब्सटेंसेस को क्या है उसके अंदर, अ, टच करना होगा ताकि, अ, जो thermometer क्या है, temperature को मेजर कर सके। अब बात करते हैं clinical thermometer has a kink in it. ये कोई इम्पोर्टेंट बात नहीं है, जो अपने हिसाब की बात है। देखिए जो thermometer के अंदर जो मरकरी है, देखिए there are a lot of concern over the use of mercury in the thermometer. जो मरकरी का यूज है ये क्या है, एक टॉक्सिक पदार्थ है। Mercury is a toxic substance and very difficult to dispose. इसको क्या है, डिस्पोज करना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है, जिसके कारण क्या है ये काफ़ी टॉक्सिक है। टॉक्सिक का मीनिंग होता है कि ये अपने बॉडी के लिए घातक है, कि इनके लिविंग बींग्स के लिए काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। और इसको अगर thermometer एक बार टूट गया तो उस जो मरकरी है उसको डिस्पोज करना काफ़ी इम्पॉसिबल हो जाता है, काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है। ओके, तो जो अब क्या है कि इसका मतलब सर मरकरी यूज़ भी नहीं किया जाना चाहिए, नहीं ऐसा नहीं कि एक्चुअल में क्या है, मरकरी के अलावा पहले क्या है इसका कोई सब्सटेंस नहीं था या फिर कैसे सब्सटीट्यूट नहीं था, लेकिन अब क्या है मार्केट के अंदर these days digital thermometer available. ठीक है, ये इस प्रकार का thermometer क्या अवेलेबल जिसके अंदर क्या है ये डिजिटल thermometer है, इसके अंदर मरकरी का यूज़ नहीं किया गया है। तो आप डिजिटल thermometer का यूज़ कीजिए ताकि क्या है इसके अंदर बाई चांस अगर ज़्यादा temperature के कारण या फिर आ, कुछ असावधानियों के कारण टूट भी जाए तो मरकरी क्या है डिस्पोज नहीं होगा और मरकरी क्या है उसको डिस्पोज करने की कोई चेतावनी या फिर आपके पास चैलेंज नहीं आएगा। Transfer of heat, जो मेन टॉपिक है ये transfer of heat. Sir आपने temperature मेजर कर दिया, ओके अच्छी बात है। सर हीट क्या होता है, hotness of any substance known as the heat, ठीक है, और हीट क्या है, एक energy है। लेकिन जो हीट का सर ट्रांसफ़र कैसे होता है वो हमें समझाइए। देखिए जो हीट का ट्रांसफ़र है कहीं न कहीं एक माध्यम से होता है, ठीक है, कैसे होता है, मीडियम से, मीडियम से होता है, विदाउट मीडियम भी होता है, विदाउट मीडियम, ओके। अब मीडियम क्या, अगर आपके पास सॉलिड मीडियम है, जो हीट का ट्रांसफर करते समय आपके क्या है सॉलिड मीडियम, सॉलिड जैसे कि लोहे की सड़ यहाँ से गर्म कर रहे हैं और यहाँ पे आ रहे हैं, ठीक है, तो उसको बोलते हैं अपन लोग क्या है conduction. देखिए conduction, देखिए ये प्रोसेस है, आपने ये activity follow the heat through a metal tube, ये लोहे की सड़ है, यहाँ अगर आप गर्म करेंगे तो धीरे धीरे कहीं कहीं यहाँ पे ये गर्म हो जाएगी, ठीक है। तो देखिए the process, the process by which heat is transferred from the hotter end to the colder end of an object is known as conduction. ये जो एक, एक कोने से, ठंडे कोने से गर्म कोने की ओर जो ऊर्जा या फिर हीट का ट्रांसफर है उसको conduction के नाम से जाना जाता है। इन सॉलिड्स जनरली आप देख सकते हैं कि heat is transferred by the process of conduction. जो सॉलिड के अंदर क्या है, conduction के थ्रू हीट ट्रांसफर की जाती है। ओके, अब देखिए कि सर आपने ये तो बोल दिया कि आपने एक आयरन शर्ट ली और आयरन को एक साइड से गर्म किया, दूसरी साइड से वो अपने आप हो रहा है धीरे धीरे। लेकिन आप अगर प्लास्टिक जैसे कि स्केल को ले लिया या फिर आप पेंसिल को ले लिया ओके, तो आपने देखा होगा कि ये क्या है, एक साइड से तो गर्म हो रहे हैं, पिघल रहे हैं, एकदम खत्म हो रहे हैं, ठीक है, लेकिन दूसरी साइड से आपके हाथ पे कोई असर भी नहीं पड़ रहा है। तो सर क्या ये भी क्या कंडक्ट कर रहे हैं या फिर ये भी conductor है? नहीं, ऑब्वियस बात है कि ये conductor नहीं। Conductor वो होते हैं, conduction वो करते हैं जो conductor होते हैं। अब conductor होते कौन? The material which allow heat to pass through them easily are conductor. देखिए जो हीट को क्या करते हैं, अपने अंदर से क्या है पास होने देते हैं, उनको बोलते हैं conductor. Conductor फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं एल्यूमिनियम है, आयरन है, कॉपर है, ठीक है। दीज मटेरियल क्या है, दिस इज डू नॉट, ये क्या है अलाउ करते हैं, conductor क्या है अलाउ करते हैं। लेकिन जो insulator होते हैं, insulator क्या करते हैं, insul the material which do not allow heat pass through them, ये क्या करते हैं अपने अंदर से हीट को क्या है पास होने से रोकते हैं, बिल्कुल ही वे मना करते हैं कि हम क्या है हीट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने नहीं देंगे। ये आप क्या है बड़ी कक्षाओं में हायर क्लासेस के अंदर आप अच्छे से स्टडी करेंगे कि इनका क्या रीजन होता है कि ये हीट क्या है एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रांसफ़र होती है और यहाँ पे नहीं हो रही है। तो इसके अंदर क्या है, जो जो लोग क्या है poor conductor are known as the insulator, ठीक है। ये क्या होते हैं पुअर conductor, क्योंकि ये हीट को ट्रांसफ़र होने में बाधित होते हैं, बाधा करते हैं, रोकते हैं, ठीक है। तो insulator और conductor क्या होते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको बहुत बहुत ध्यान रखना है इसके बारे में। अब नेक्स्ट चलते हैं, जो सर आपने बोला कि सॉलिड मीडियम में, तो अब सॉलिड है, सॉलिड मीडियम के अंदर क्या होगा, किसके द्वारा, conduction के द्वारा हीट का ट्रांसफर हो गया, conduction, ओके। अब सर चलते हैं, बात करते हैं सर लिक्विड और गैस मीडियम की, लिक्विड या फिर गैसीय मीडियम की, ठीक है, गैसेस की। इसके अंदर क्या होता है सर ये डिस्कस कीजिए। इसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको एक एक्टिविटी करनी है। देखिए एक्टिविटी क्या करनी है कि आप इस वाटर को क्या है यहाँ से गर्म कर रहे हो, ठीक है। अब ये नीचे वाला वाटर गर्म हो रहा है, आपको धीरे धीरे पता चला गया कि ऊपर वाला भी गर्म हो गया। तो एक्चुअल में ये थोड़ा ही सॉलिड मीडियम था, हीट का ट्रांसफर यहाँ पर कैसे हुआ? और आपने देखा होगा कि जो मोमबत्ती यहाँ जल रही है, ठीक है, मोमबत्ती यहाँ जल रही है, यहाँ बीच में कोई रॉड या फिर आयरन रॉड नहीं है, आयरन नो आयरन रॉड, ठीक है। तो हाथ कैसे जल रहा है एक्चुअल में, इसका क्या रीजन है, हीट मोमबत्ती की फ्लेम से हाथ तक कैसे पहुंचे, या फिर हीट इस बीकर या फिर इसको ये जो नीचे बीकर के निचले तल से ऊपर की ओर कैसे ठंडा पानी था वो गर्म हो गया, इसका क्या रीजन है? तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं convection. Convection के अंदर क्या है, this mode of the heat transfer is known as the convection. Convection के थ्रू क्या है, जो लिक्विड या फिर गैसीय मीडियम के अंदर क्या है हीट का ट्रांसफर होता है। एक्चुअल में होता कैसे वो भी आपको मैं डिस्कस कर लेता हूँ कि जैसे कि ये नीचे वाले कण है, convection, convection के थ्रू क्या होता है, नीचे वाले कण है ये हीट, हीट क्या करेंगे, गर्म हो गए, ये हीट गर्म करेंगे तो ये क्या है ऊपर उठ जाएंगे, यहाँ पे आएंगे।
यहाँ पे आ जाएंगे। अब जो ऊपर वाले ठंडे कण है वो धीरे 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 क्या है, नीचे बैठ जाएंगे, वो नीचे आ जाएंगे। ओके, तो जो ऊपर जा रहे हैं वो ऑलरेडी गर्म है, ठीक है, और जो ऊपर से नीचे आ रहे हैं वो नीचे आके क्या है, गर्म हो जाते हैं। तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, convection. Conduction के क्या अंदर होता है कि सॉलिड होता है, सॉलिड के अंदर ऐसा कोई मटेरियल नहीं होता है कि यहाँ से यहाँ आ जाए और यहाँ से यहाँ आ जाए। लेकिन जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, वो हीट का ट्रांसफर करते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान। वो इलेक्ट्रॉन अंदर घूमते रहते हैं, वो क्या है, गर्म होके दूसरे ऑटम के अंदर घुस गए। ओके, तो इस प्रकार से वहाँ हीट ट्रांसफर होती है। लेकिन इसके अंदर डायरेक्ट क्या है, मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल्स क्या है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर उड़ते हुए जाते हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार इसके अंदर क्या है, convection, convection के थ्रू हो रही है, एयर का क्या है, convection के थ्रू हीट का ट्रांसफर हो रहा है। यहाँ से क्या है, गर्म हुए एयर के कण और हाथ से आगे टच हो गए। ओके, क्योंकि जो कोई भी कण है उसको आप एनर्जी देंगे, हीट देंगे, तो वो कहीं ना कहीं आपको क्या है, एक्सपांस करते हुए वो नज़र आएगा, उसकी क्या है, एक्टिविटी बढ़ती हुई आपको नज़र आएगी। तो this are the क्या है, convection. जो सॉलिड के अंदर conduction पाया जाता है, लिक्विड और गैसेस के अंदर क्या है, convection पाया जाता है। अब Seabreeze एक Landbreeze है टॉपिक से हम इसके जस्ट बाद हम करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, अब जो सर किसी किसी कभी कभार ऐसा होता है कि वहाँ क्या है, no medium, no medium present, कोई माध्यम प्रेजेंट नहीं, ना कोई सॉलिड है, ना कोई गैस है, ना कोई लिक्विड है, नो मीडियम। अगर सर नो मीडियम है तो उसके अंदर किसके थ्रू ट्रांसफर होगा, इसको बोलते हैं निर्वात। निर्वात में कैसे ट्रांसफर होती है हीट का। अब निर्वात में हीट का ट्रांसफर होने के लिए एक प्रोसेस होता है अलग से, radiation, radiation के थ्रू। अब radiation के थ्रू कैसे होती है कि एक तो डायरेक्ट वेव आएगी, वेव क्या करेगी, हीट को लेके आएगी एक स्थान से दूसरे स्थान पर। ओके, और ये क्या करेगी, इसके लिए कोई वेव को चलने के लिए कोई मीडियम की आवश्यकता नहीं होती। जैसे कि, जैसे कि सर सूर्य होता है, सूर्य क्या है, काफ़ी दूर है, अब अर्थ यहाँ पे, ठीक है, अर्थ के सारा और क्या है, मीडियम है, जैसे कि इसके सारा और क्या है, एयर है। लेकिन जो एयर से, एयर के अर्थ के एक एटमॉस्फेयर से आप ऊपर जाएंगे तो यहाँ एयर नहीं है, तो सूर्य से डायरेक्ट एनर्जी यहाँ कैसे आती है, वो आती है radiation के थ्रू, radiation के थ्रू, क्योंकि यहाँ कोई नो मीडियम, यहाँ कोई मीडियम नहीं, कोई माध्यम नहीं, यहाँ पे क्या है, निर्वात है, ना एयर है, ना लिक्विड है, ना सॉलिड है, तो भी क्या है, एनर्जी आ रही है अर्थ पे। ये क्या है, सन, ये सन है, ये अर्थ है। तो इस प्रकार से ये एनर्जी क्या है, एक स्थान से दूसरे स्थान पे आ रही है। तो इसका मेन रीजन है कि radiation, radiation के थ्रू, थ्रू वेव, radiation किसके थ्रू होता है, वेव के थ्रू होता है, थ्रू Wave. Okay, I hope आपको ये टॉपिक समझ में आ रहा होगा। ओके, अब चलते हैं, एक और टॉपिक कवर कर देते हैं ताकि वापस फिर Seabreeze और Landbreeze पे आएंगे हम लोग। एक्चुअल में आपने देखा होगा कि आप गर्मियों में क्या है, ब्लैक कपड़े नहीं पहनते हैं, अवॉइड करते हैं ब्लैक कपड़े पहनने, और सर्दियों में क्या है, आप ब्लैक कपड़े किसके अंदर पर सर्दी, और जो वाइट कपड़े क्या पहनते हैं गर्मी के अंदर। एक्चुअल में ऐसा क्यों होता है? जो ब्लैक ऑब्जेक्ट है ये क्या है, हीट का ऑब्जर्प्शन क्या करते हैं, ज़्यादा करते हैं, हीट एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन कैसे, हीट एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन और क्या है हाई है, इसका क्या है लो है। देखिए मेन रीजन क्या होता है कि जो ब्लैक होता है, ब्लैक हीट ऑब्जॉर्प्शन कैसे करेगा, जैसे कि हीट यहाँ से आ रही है, हीट यहाँ से आ रही है, ब्लैक वाला होगा, ब्लैक वाला क्या करेगा, वो हीट को अपने ही अंदर रख देगा, ताकि और हीट अपने ही अंदर रखने के बाद में क्या होगा, वो क्या है गर्म हो जाएगी। लेकिन जो वाइट वाला क्या करेगा, वाइट वाला कोई भी मटेरियल है वो हीट आएगी और उसको डायरेक्ट वापस भेज देगा, रिफ्लेक्ट कर देगा। जैसे कि हीट की किरणें आ रही, वेव आ रही, डायरेक्ट रिफ्लेक्ट कर रहा है, हीट की किरणें आ रही, रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो ये क्या करेगा, lower absorption present in white material, absorption. I hope आपको एब्जॉर्प्शन समझ में आ रहा है। ओके, एब्जॉर्प्शन, ठीक है। तो ब्लैक और वाइट ऑब्जेक्ट के अंदर I hope आपको समझ में आया होगा कि जो ब्लैक ऑब्जेक्ट है वो हीट का क्या है, एब्जॉर्प्शन ज़्यादा करता है, जिसके कारण क्या होता है, जिसके कारण जो ऑब्जेक्ट है वो एकदम गर्म हो जाता है। इसलिए आपको क्या है, सर्दियों के अंदर आपने देखा होगा कि आप ब्लैक स्वेटर ज़्यादा बिकते हुए दिखते हैं या फिर ब्लैक स्वेटर ज़्यादा पहने जाते हैं। उसका मेन रीजन है कि वो क्या है, हीट को ऑब्जर्व कर दे और आप ताकि क्या है आपको गर्म रखे। और गर्मियों में क्या है, वाइट कपड़े ज़्यादा पहने जाते हैं, क्या है कि वाइट क्या है रिफ्लेक्ट करे, हीट को क्या है जाने दे, वो ऑब्जर्व करके गर्म नहीं करे, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको ये वाइट और ब्लैक का कंसेप्ट आपको ध्यान में रखना है। एक बीकर के द्वारा यहाँ पर पानी गर्म करते हुए आपको समझाया गया था और मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अब आपने देखा होगा कि woollen cloth keep us warm in winter. देखिए जो वूलन क्लॉथ होते हैं वो क्या मैटर है, देखिए जो वूलन क्लॉथ होते हैं, <clears throat> ये देखिए कोई वूलन क्लॉथ है, एक वूलन क्लॉथ होता है और दूसरा होता है अपना ये है, <clears throat> ये वाला क्या है, animal fibre woollen cloth, cloth, ठीक है। और एक होता है रेशेदार फाइबर कह सकते हैं, कोई भी अलग रेशा, जैसे कि जो भी पॉलिस्टर है वगैरह, वो होता है प्लांट फाइबर कह सकते हैं, प्लांट फाइबर। तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है? जो प्लांट फाइबर है ये good conductor of the heat, good conductor of the heat, conductor of heat. कैसे कि सर यहाँ हीट आएगी तो ये डायरेक्ट डायरेक्ट ट्रांसफर कर देंगे, इधर से उधर, इधर से उधर, ओके। ये good conductor of the heat. जो एनिमल फाइबर होता है, ठीक है, वो क्या करता है, एकदम bad conductor of the heat, bad conductor of the heat. ये क्या करेंगे, ये हीट को conductor ऑफ हीट, ये क्या है, हीट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रांसफर नहीं होने देते। तो वूलन कपड़े इसलिए पहनते हैं कि जैसे कि बाहर सर्दी है तो ये क्या करेगा कि अंदर सर्दी नहीं आने देगा, ओके। बाहर गर्मी है तो अंदर क्या करेगा, बाहर गर्मी है तो अंदर गर्मी नहीं आने देगा, ओके। इस प्रकार से ये क्या है, आ, कह सकते हैं कि एक वूलन क्लॉथ का यूज़ है। लेकिन जो प्लांट फाइबर से या फिर कह सकते हैं कि किसी अन्य रेशे से बना है, वो क्या करेगा, अगर बाहर गर्मी है तो ऑब्वियस बात है कि वो अंदर भी गर्मी आने देगा। बाहर तेज़ हवा चल रही है तो अंदर भी वो तेज़ हवा आपको महसूस हो सकती है। बाहर अगर ठंडी बहुत ज़्यादा पड़ रही है तो वो अंदर भी आपको ठंडी होगी, क्योंकि वो good conductor of the heat, बाहर जैसी हीट है वैसी अंदर भी आ जाएगी, ओके। आई होप आपको ये वूलन क्लॉथ का कंसेप्ट आपको समझ में आया जाएगा कि जो वूलन है, the use of woollen cloth, wool is poor conductor of the heat. आप देखेंगे कि वूल है वो पुअर conductor है हीट की, ठीक है। अब चलते हैं Landbreeze और Seabreeze. ये आपको कंसेप्ट यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करूंगा। देखिए जो Landbreeze और Seabreeze होता क्या है, देखिए आपने इंडिया का मैप देखा होगा कि कुछ इस टाइप का इंडिया का मैप दिख रहा होगा। एक नॉर्मल सी आपको क्या करना है, और यहाँ पे क्या है, ओशन है, ओशन है, ऑब्वियस बात है यहाँ पे ओशन है। जो वाटर है ये क्या है, वाटर है, और ये क्या है, लैंड है। तो लैंड क्या करती है कंपैरिजन को, ज़्यादा जल्दी गर्म होती है, हॉट भी जल्दी से होती है, और क्या होती है, कूल भी या फिर कूल भी क्या होती है, ठंडी होती है, कोल्ड भी। और जो वाटर होता है वो कंपैरिजन टू लो काफ़ी कम टाइम में क्या होता है, आ, कह सकते हैं कि काफ़ी कम गर्म होता है और काफ़ी कम ठंडा होता है। वो क्या है, वाटर काफ़ी एक स्थिर कह सकते हैं, इसको बोलते हैं Static मैनर, इसको बोलेंगे वो Static रहता है, एकदम स्थिर रहता है, Static रहता है। और ये होता है वैसिलेट करता रहता है, कह सकते हैं कि ये वैसिलेट वैसिलेट करता रहता है, ऊपर नीचे होता रहता है, इसका temperature ज़्यादा बढ़ता रहता है। तो क्या है, अगर आप दिल्ली के अंदर रह रहे हो तो दिल्ली के अंदर क्या है, हीट भी महसूस करेंगे आप ज़्यादा और गर्मी भी महसूस करेंगे, सॉरी सर्दी भी महसूस करेंगे ज़्यादा, क्योंकि आपकी लैंड है वहाँ पे और कोई समुद्र आसपास नहीं है, जिसके कारण क्या है, जिसके कारण क्या है कि हीट भी ज़्यादा होती है और सर्दी भी ज़्यादा पड़ती है। लेकिन अगर आप मुंबई के अंदर रह रहे हो, बॉम्बे के अंदर या फिर मुंबई के अंदर रह रहे हो, तो वो क्या है, कोस्टल सिटी है, उसके पास समुद्र है, वो क्या करती है, temperature को मेंटेन कर रखती है, क्योंकि वाटर क्या है, न तो ज़्यादा गर्म होता है न ज़्यादा ठंडा होता है। तो होता क्या है इसके अंदर, इसके अंदर ये होता है कि जो लैंड है अगर वो ज़्यादा गर्म हो गई, जैसे कि दिन डे टाइम दिन डे टाइम के अंदर क्या है, डे टाइम के अंदर लैंड क्या है, लैंड इज हॉट, ठीक है, कंपैरिजन टू, कंपैरिजन टू क्या होता है, water is cool, water is cool. तो अब जो, जो, अ, हीट है वो कहाँ से, अ, प्रवाहित होगी, हीट क्या है, हॉट से कूल की ओर प्रवाहित होती है, हॉट से कूल की ओर प्रवाहित होती है। तो इस प्रकार से क्या है, हीट यहाँ से यहाँ हो रही है, ठीक है। तो ब्रीज क्या है, जो, जो, अ, विंड होती है वो कैसे होती है, वो विंड होती है कि ज़्यादा temperature, ये हॉट वाले स्थान पर क्या हो गया, लो प्रेशर हो गया, लो प्रेशर, ओके। और जो कूल वाले स्थान पे क्या होता है, हाई प्रेशर। तो जो विंड होती है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर गमन करती है। इसका कारण है कि जो दिन के टाइम में क्या है, वाटर से होके इस साइड में क्या होती है, हवाएं जाती है डे टाइम में। ये मैं जो, अ, रेड कलर में आपको दिखा रहा हूँ ये डे टाइम की है, ठीक है, डे टाइम के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डे टाइम के अंदर। अब जो नाइट टाइम में क्या होता है, देखिए जस्ट ए सेकेंड, आपको पेन कलर चेंज करके मैं दिखा सकता हूँ। देखिए जो नाइट टाइम के अंदर होता है उल्टा, नाइट टाइम, इसके अंदर क्या होता है कि जो लैंड होती है वो क्या होती है, लैंड इज कूल या फिर कोल्ड कह सकते हैं, और जो वाटर इज होता है वो क्या होता है, हॉट होता है, क्योंकि कंपैरिजन, क्योंकि जो लैंड होती है वो रात को एकदम से ठंडी हो जाती है, लेकिन पानी की ये एक कह सकते हैं कि गुणवत्ता है या फिर गुण है उसके अंदर कि वो तो न ठंडे होते हैं जल्दी न गर्म होते हैं। तो लैंड क्या होगी, ठू-, कूल होगी, और जिसके कारण क्या है यहाँ पे हाई प्रेशर बन गया, हाई प्रेशर, ओके। और जो, अ, वाटर है वहाँ पे क्या बन रहा है, हॉट है वो, तो यहाँ पे low pressure, comparison to low pressure. तो अब जो हाई प्रेशर से लो प्रेशर बन रहा है, ठीक है, तो ये इस प्रकार से गर्म हवाएं क्या है, हाई प्रेशर से लैंड से क्या है, वाटर की ओर गमन करेगी इस प्रकार से। जो लैंड से गमन करती है हवाएं उसको बोलते हैं हम Landbreeze, land breeze. और जो समुद्र से या फिर सी से गमन कर रही है उसको बोलते हैं हम क्या है, उसको बोलते हैं Seabreeze, जो सी से आ रही है Seabreeze. आई होप आपको ये कंसेप्ट समझ में आया होगा। अगर बाई चांस आपको समझ में नहीं आया है, कोई कंफ्यूजन बैठता है, तो please ask me in the comment box. और ज्योग्राफी पे भी हम यही डिस्कस या फिर ये कंसेप्ट दोबारा पढ़ेंगे, so please be with us. जब तक NCERT खत्म ना हो तब तक अपने वीडियो के साथ बने रहिए। और आई होप आपको ये चैप्टर आज का कंप्लीट हुआ, हीट का चैप्टर, ये what do you, uh, what you have learned, इसके बारे में आप पढ़ सकते हैं। और एक्सरसाइज आपको करनी है, एक्सरसाइज कंपलसरी है आपको करनी, प्लीज़ एक्सरसाइज सॉल्व करिए। अगर एक्सरसाइज सॉल्व करते वक्त आपको कोई कन्फ्यूजन रहता है, कोई क्वेश्चन ऐसा हो जो नहीं आता है, तो please ask me in the comment box, I will reply any of the comment received from any student. Okay, so thank you for being with us, thank you.